नमस्कार, आज हम बात करेंगे दर्शन के बारे में। जैसा कि आप भी जानते होंगे, भारत में कई तरह के दर्शन यानी कि फिलोसफीज पाई जाती है। ईसवी सन के आरंभ तक दर्शन के छह संप्रदाय विकसित हो चुके थे: Sankhya, yoga, nyaya, वैशेषिक, मीमांसा और Vedanta. बात करते हैं Sankhya के बारे में। दैवी शक्ति का अस्तित्व मानना आवश्यक नहीं है। जगत की उत्पत्ति ईश्वर से नहीं अपितु प्रकृति से होती है, ऐसा इसमें माना जाता है। Sankhya अपने आरंभ काल में भौतिकवादी था, फिर आध्यात्मिकता की ओर मुड़ गया। इस दर्शन के अनुसार मोक्ष यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति से हो सकता है। आजकल यही मार्ग वैज्ञानिक अनुसंधान का भी है। योग मोक्ष ध्यान और शारीरिक साधना से मिलता है, परंतु इनमें संसारिक समस्याओं से भागने की प्रवृत्ति भी दिखाई देती है। न्याय, इसका विकास तर्कशास्त्र के रूप में हुआ है। वैशेषिक, यह दर्शन द्रव्य अर्थात भौतिक तत्वों के विवेचन को महत्व देता है। इस दर्शन ने परमाणुवाद की स्थापना की। इस प्रकार वैशेषिक दर्शन ने ही भारत में भौतिक शास्त्र का आरंभ किया। बाद में इस दृष्टिकोण को भी आध्यात्मिकता ने अपने में फंसा लिया और इस दर्शन में भी स्वर्ग और मोक्ष समा गया। मीमांसा, मीमांसा का मूल अर्थ है तर्क करने और अर्थ लगाने की कला, लेकिन इसमें तर्क का प्रयोग विविध वैदिक कर्मों के अनुष्ठानों का औचित्य सिद्ध करने में किया गया है। मीमांसा के अनुसार वेद में कही गई बातें सत्य है। इस दर्शन का मुख्य लक्ष्य स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति है। Vedanta, ईसा पूर्व दूसरी सदी में संकलित बादरायण का ब्रह्म सूत्र इस दर्शन का मूल ग्रंथ है। इस दर्शन को लेकर दो हस्तियां विशेष मानी जाती है, शंकराचार्य और रामानुज। शंकराचार्य ब्रह्म को निर्गुण बताते हैं, किंतु रामानुज के अनुसार ब्रह्म सगुण है।